कुछ परंपरा समय के अनुसार बदलनी आवश्यक है। बहुत सारी ऐसी परंपरा जो पूर्ण पूर्व वर्ष से चलती आ रही हैं, खानदान में चलती आ रही, अगर वो अच्छी परंपरा है तो मानिए, पर अगर उस परंपरा से किसी को कष्ट हो रहा है, किसी को जरा भी तकलीफ हो रही है, तो उसको छोड़ने में, उसको त्यागने में जरा भी संकोच नहीं करना चाहिए। इसका मतलब मेरा जो भाव है, इधर उधर क्यों घुमाऊं, सीधा मुद्दे पे पहुंचूं। कुछ अभी भी क्षेत्र ऐसे हैं जहां कुछ रूढ़िवादिता ऐसी हैं जिनको अभी भी लोग धर्म के नाम से जोड़ देते हैं। ये धर्म है। कोई घर में प्रसन्नता है, कोई खुशी का विषय है, कोई घर में बालक का जन्म जन्म है, जन्मदिन है, ब्याह है, शादी की सालगिरह है, ये है वो है, तो उसमें क्या करते हैं, बोले हम देवी मैया को, माता को उनके चरणों में जाकर के किसी पशु की बलि चढ़ाएंगे। और ये हमें लगता है कि ये हमारी परंपरा, ये परंपरा, ये धर्म है, ऐसा हमें लगता है कि ये करना धर्म है। पर मुझे बताइए कौन से शास्त्र में लिखा ये करना धर्म है? अगर ये बात किसी और युग में कही जाती तो बात अलग थी। युगों का अलग अलग धर्म होता है, किसी युग में कुछ करना सही होता है लेकिन वो हर युग में करना सही नहीं होता। इसीलिए एक ही बात समझ लीजिए ना, ज़्यादा समझने की और ज़्यादा प्रवचन की ज़रूरत ही नहीं। यहाँ इतनी सारी माताएं इतनी भारी संख्या में बैठी हो, मैया बस इतना बता दो कि आपके सामने आपके बेटे की कोई हत्या करे, इसमें आपको खुशी होगी कि दुख होगा? बोलिए, कुछ तो बोलिए। प्रसन्नता होगी? कैसे हो सकती है? कभी नहीं हो सकती। तो हमारे जो देवी देवता हैं ये हमारे मातृ पितृ समान हैं। उनके सामने किसी जीव को देना, प्रदान करना, ये कोई प्रसन्नता नहीं है उनकी, इसमें उनको कोई खुशी नहीं होती, उनकी प्रसन्नता का ये विषय नहीं। और अगर सचमुच लगता ही है कि हाँ अब देवी की प्रसन्नता के लिए कुछ बलिदान करना है, तो क्या बलिदान करो? अगर सचमुच दान करना चाहते हो तो अपनी बुराइयों का दान करो, अपनी बुराइयों की बलि चढ़ाओ, अपने घमंड की बलि चढ़ाओ, अपने गुस्से की बलि चढ़ाओ। वो तो चढ़ती नहीं हमसे, तो इसलिए निर्दोष पशुओं को जाके मार देते हैं।
मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ। जिसको बुरा लगे अच्छा लगे आपकी अपनी मर्जी, लेकिन ये आपने इस व्यासपीठ पे बिठाया है तो मेरा दायित्व बनता है कि जो धर्म के साथ हो, जो धर्म की बातें हो वो कहना। एक जीव के जब प्राण किसी लिए भी जाएं, यहाँ तक कि मैं कहूँ जो हम मांसाहार खाते हैं, किसी पशु पक्षी को मार के खाते हैं, आप सोचिए ना जब वो मर रहा है उसके शरीर की तड़प, उसका कष्ट आप सोच सकते हो। उसके प्राण जब जा रहे हैं उसका एक एक रोम रोम चीखता है, लेकिन हम सुनते नहीं उसकी आवाज़ कि कोई तो हो दुनिया में जो एक बार आकर के मुझे बचा ले, एक बार मेरे प्राणों की रक्षा कर दे। पर हम इतने अंधे हो जाते हैं, इतने बहरे हो जाते हैं कि उनका कष्ट हमें सुनाई नहीं देता। हम सुनना नहीं चाहते, कान बंद कर लेते हैं, देखना नहीं चाहते हम। इसलिए मैं निवेदन करना चाहती हूँ, आप जितने भी लोग यहाँ बैठे हो, अपने जीवन में ये पाप को हटा दीजिए। भागवत प्रमाण है इस बात का। राजा प्राचीनवरी, पुरंजन, कितने ऐसे उदाहरण हैं जहां पशुओं की हत्या होती और पशुओं की हत्या होने से देवता उससे रुष्ट हो जाते हैं। और रुष्ट के साथ साथ सोचिए हमारी क्या गति होगी, हमारा क्या हाल होगा जब हमसे हमारे कर्मों का हिसाब किताब पूछा जाएगा। अरे दुनिया में तुमने किसी को सुख तो दिया नहीं, खुशियां तो दी नहीं, उल्टा पाप और कर बैठ रहे हो। इसलिए मेरा निवेदन है सभी से कि इस पाप से जितना हो सके बचने का प्रयास करिए। घबराइए बिल्कुल नहीं। वो कई बार हमें घबराहट होती है, अरे हमारी परंपरा चलती तो कैसे छोड़ दें। वो जो पाप लगता है वो सब मेरे माथे। अगर आपको लगता है ऐसा छोड़ने से पाप लगेगा तो मैं भागवत जी से कहती हूँ वो सारे भागवत जी सारे आपके पाप मेरे सर पे दे दे, मेरे ऊपर दे दे, आपको एक एक तृण मात्र उसका पाप ना लगे। पर आप कोई भी कोई भी, यहाँ तो आप सब ठाकुर जी के भक्त बैठे हो, katha में आए हो, पर कोई भी ये काम अगर करेगा तो वो पाप से बच नहीं सकता। इस बात को मन में बिठा लेना। आज ये इस वर्ष दूसरी बार katha है, इसके बाद भी अगर आपकी दृष्टि नहीं खुलती है, जब बार बार श्री भागवत जी आपको आकर के चेतावनी दे रही हैं कि भैया आंखें खोल लीजिए, जाग जाइए, ये सब कष्ट पाप पशुओं को मत दीजिए। कितने प्यारे होते हैं पशु, कभी उनकी आंख में झांक करके देखो, कितना प्यार है उनकी आंखों में, कभी देखो तो सही।
एक माँ से उसका बच्चा छीन लेना, उसके पुत्र को मार देना, माँ को मार देना, ये सब हम अनजाने जाने न जाने कितने पाप करते हैं। इसलिए सावधान रहिए, कोई गलत काम मत करिए। आज जमाने में इतने इतने अत्याचार बढ़ने का ही कारण है। देखो अभी आप देख, थोड़ा बहुत बड़े रूप में तो नहीं, इसी इसी सप्ताह में कम से कम भारत में कितनी जगह छोटे छोटे रूप में भूकंप आए। दिल्ली में इसी सप्ताह में दो बार आया, बड़ी मात्रा में नहीं था इसलिए लोग को ज़्यादा पता नहीं, लेकिन आप सोचिए तो सही कि ये धरती की हालत आगे जाके क्या होने वाली है। क्योंकि जिन पशुओं को हम मारते हैं वो तो बेचारे जवाब नहीं देते, उनका जवाब कौन देगा? उनका जवाब ये जो प्र, प्रकृति है ये देती है। और प्रकृति जब थप्पड़ मारती है ना तो किसी के मुख से एक शब्द नहीं निक, निकाला जाता। जब धरती अपना तांडव दिखाती है, जब पृथ्वी अपना तांडव दिखाती है, तो किसी में हिम्मत नहीं एक शब्द बोल पाए। पर उसका परि ये परिणाम है जो हम पाप करते हैं उसका परिणाम है। इसलिए निवेदन आप सभी से यही है मेरा, मानो न मानो खुशी आपकी, हम तो यात्री हैं, कल अपने घर जाएंगे। भगवान ने बस ये सेवा दी है सत्य बोलने की, तो वो तो कहेंगे ही, लेकिन मेरा मानना है कि अगर इस katha से आप लोग कुछ जो करते हो जो करते हो अगर उनके मन में जरा भी दया भावना उत्पन्न होती हो तो आज ही उसको मन में ठान लीजिए कि भागवत के बाद ना हम गलत करेंगे, ना हम गलत खाएंगे, ना हम गलत आहार खाएंगे। और जो कर भी रहा है हमारे सामने उसको भी हाथ जोड़ के समझाने का प्रयास करेंगे, भैया ये अब मैं मैं क्या शब्दों से समझाऊं मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरे पास शब्द नहीं आ रहे हैं। ऐसी कौन सी बात बोलूं जो आपके एकदम दिल में छप जाए और आपको लगे कि नहीं ये एकदम गलत है, क्यों करें हम गलत। अरे भैया, जन्मों जन्मों के बाद ठाकुर जी ने कि मानव जन्म दिया है। चौरासी लाख योनियों के बाद एक बार आदमी मनुष्य बनते हैं हम। उस मनुष्य योनि में समझ दी भगवान ने, हमको बुद्धि दी, भारत में जन्म दिया। चलो मैं दूसरे देशों की बात करूं, आज विश्व में इतना मांसाहार बढ़ रहा है, क्यों? क्योंकि वो अंधे हैं, उनको पता ही नहीं धर्म क्या है। पर भारत का तो बच्चा बच्चा धर्म के बारे में जानता है, सत्संग में जाता है, मंदिर जाता है। अगर यहाँ के लोग भी अगर इस वस्तु को, इस चीज को नहीं समझेंगे, इस पाप को नहीं समझेंगे, तो कौन समझेगा?
छोटे छोटे बालक, छोटे छोटे बच्चे जिनको कुछ नहीं पता पाप क्या है पुण्य क्या है, खुद तो हम पाप कर ही कर ही रहे हैं, उनको भी हम पाप में ढकेल रहे हैं। वो तो बच्चे, उनको क्या पता क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। जो माता पिता ने दे दिया उनके लिए तो वही मजा है, वही आनंद है। इसलिए इससे बचने का प्रयास करिए। ठाकुर जी ने कृपा करके हमें इतना सब व्यंजन दे दिया है कि आपको ये सब पाने की, खाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इतनी सारी भगवान ने सब प्रकार की वनस्पतियां, सब्जियां, फल, आरोगने की चीजें दी हैं कि क्या कमी छोड़ी भगवान ने हमारे लिए, कोई कमी नहीं छोड़ी। इसके बाद भी हम नहीं समझे। देखो, एक होता पाप और एक होता अपराध। पाप तो चलो हो गया गलती से, अपराध वो है कि तुमको पता है, पता होने के बाद भी तुम जानबूझ करके उसको किए जा रहे हो, वो अपराध है। और अपराध से मुक्ति आसानी से नहीं मिलती है, इसलिए अपराध से बचें। मेरा सबसे हाथ जोड़ करके बस यही निवेदन है कि कोई भी अगर गलत किसी के घर में, परिवार में, जीवन में ऐसा हो रहा है कि आप मांसाहार खाते हैं, गलत कुछ खाते हैं या किसी पशु की हत्या करते हैं, तो उसको रोक दीजिए, ख़त्म कर दीजिए, बंद कर दीजिए।